Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक अगेन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आ गया हूं। आपको पता है G20 summit 2023 अभी बहुत न्यूज़ में है और उसी से रिलेटेड मेरा ये वीडियो है। अब आप कहेंगे सर आपने एक वीडियो ऑलरेडी इस पर बनाया था, बिल्कुल बनाया था मैंने, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां मैंने G20 summit के बारे में सब कुछ डिस्कस किया था। बट आज जो मैं लेक्चर लेके आया हूँ वो है इंपॉर्टेंट MCQ। Total 30 MCQ हैं, इनको आप एक बार एग्जाम से पहले देख के चले जाना, क्वेश्चन इन्हीं 30 MCQ से आएंगे। और मेरे क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा अच्छा है, स्टार्टिंग में बेसिक क्वेश्चन और एंड में बड़े अच्छे क्वेश्चंस हैं। और ये 30 क्वेश्चन अगर एंड तक जिसने देख लिया उसके ये मानो G20 summit से कोई भी क्वेश्चन आएगा वो बना लेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं G20 summit 2023 के क्या क्या क्वेश्चन एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखो, मैंने बताया आपको इजी क्वेश्चन से स्टार्ट करूंगा। तो पहला क्वेश्चन है कि कौन सी country, which country will host G20 summit 2023। सबको पता है ये कौन होस्ट कर रहा है, इंडिया होस्ट कर रही है, है ना। इंडिया that is Bharat अब हम कह सकते हैं, तो इंडिया होस्ट कर रही है, यहाँ पर आप चाहें तो भारत भी लिख सकते हैं। तो इंडिया होस्ट कर रही है और आपको पता होगा दिल्ली में नाइन्थ और टेंथ सितंबर 2023 में, याद रखिएगा ये summit India में हुई है, ठीक है। तो correct answer that is option number A. इसमें ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी सबको पता होगा। मैंने बताया ना स्टार्टिंग के क्वेश्चन ईजी है, फिर धीरे करके डिफिकल्ट क्वेश्चन आएंगे और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस भी आएंगे। चलिए सेकंड क्वेश्चन में आते हैं। थीम क्या है G20 summit 2023 जो इंडिया में हो रही है उसकी थीम क्या है? और थीम में चार ऑप्शंस दिए गए हैं, बट देखिए दो ऑप्शन है जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। जैसे पहला one nation one world one future और D one earth one family one future. तो देखिए मैंने इसीलिए ये दो ऑप्शन रखे हैं, इसमें जल्दबाजी में कुछ लोग ए लगा देंगे, but A is not the answer. Correct answer option में डी है, one earth one family and one future. आपको पता होगा वासुदेव कुटुंबकम, जिसका मतलब होता है one earth one family one future, तो आपको याद रखना है वासुदेव कुटुंबकम भी लिख के आ सकता है या तो ये लिख के आ सकता है। तो जल्दबाजी में ऑप्शन ए मत मार्क कर दीजिएगा, correct answer that is option number D. Okay चलिए थर्ड क्वेश्चन में आते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है, ये जो G20 summit new Delhi में हो रही है 2023 में, ये कौन से एडिशन की है, एडिशन नंबर कौन सा है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड, कौन सा एडिशन है? ऑप्शंस आपके सामने फिफ्टींथ है, सेवनटीन्थ, एटीन्थ, ट्वेंटीएथ। आपको बताऊं जी ये जो G20 summit हो रही है मैं ऑलरेडी पढ़ा भी चुका हूँ, एटीन्थ समिट है, तो करेक्ट आंसर है that is option number C. इसमें भी ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता होना चाहिए एटीन्थ समिट अभी हो रही है। नेक्स्ट ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये जो समिट हो रही है इसका वेन्यू कहाँ है, where it's going to be happen. Of course New Delhi में, बट न्यू दिल्ली में कहाँ पर? ऑप्शन है इंडिया गेट में हो रही है, ताजमहल में हो रही है। सी ऑप्शन देखिए Bharat Mandapam, that is international exhibition convention centre, जो कि प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में है, जिसकी इमेज बनी हुई है ये, और I hope आप सबको पता होगा ये समिट यहीं पर हो रही है। तो correct answer option number C है। अभी तक तो आप देख रहे होंगे इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, बिल्कुल डिफिकल्ट लेवल बढ़ेगा धीरे से और तब आपको मजा आएगा, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन में आते हैं, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। ट्रिकी क्वेश्चन क्या है, कौन सी नेबरिंग कंट्री को Which neighbouring country of India has been invited as a guest in G20 summit 2023? देखिए बहुत सारी कंट्रीज को एज अ गेस्ट बुलाया गया है, बट कौन सी ऐसी नेबरिंग कंट्री जिसको हमने बुलाया हुआ है? ऑप्शन है पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल या श्रीलंका। किस कंट्री को हमने यहाँ पर बुलाया है? ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो जाता है। इसका करेक्ट आंसर है बांग्लादेश, याद रखिएगा। नेबरिंग कंट्री, वैसे तो हमने बहुत लोग को बुलाया हुआ है, आप देख सकते हैं एज अ गेस्ट हमने बुलाया हुआ है इजिप्ट को, मॉरिशस को, नीदरलैंड को, नाइजीरिया को, ओमान को, सिंगापुर, स्पेन, यूनाइटेड अरब, याद रखिए यूएई को बुलाया, तो हमने बहुत सारी कंट्रीज को बुलाया, बट बांग्लादेश इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो हमारी नेबरिंग कंट्री है। तो पूछ सकते हैं नेबरिंग कंट्री में बड़े अच्छे रिलेशंस भी हो रहे हैं, हमने बांग्लादेश को यहाँ पर बुलाया हुआ है। तो correct answer that is option number B, Bangladesh. Okay, next question में आते हैं, question number six, what is significant about G twenty twenty जो समिट है 2023 की, जो कि न्यू दिल्ली में हो रही है, उसका सिग्निफिकेंस क्या है? क्या सिग्निफिकेंट है, मतलब क्या इंपॉर्टेंस है यहाँ पर? इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। ये पहली G20 summit हो रही है इंडिया में, बिल्कुल सही बात है, ये पहली समिट हो रही है, ये पॉइंट तो सही है। सेकंड है, ये एशिया की पहली समिट है G20 की जो हो रही है, नहीं ऐसा नहीं है। ये फर्स्ट G20 summit है जो कि डेवलपिंग कंट्री में, ऐसा भी नहीं है। ये पहले G20 summit है जो कि कंट्री हो रही है विद इन अ हिंदू मेजॉरिटी, देखिए ऐसे स्टेटमेंट नहीं है। इसका correct answer that is option number A, it is the first G20 summit held in India. तो correct answer option number A है। बाकी स्टेटमेंट्स जो है वो बनाए गए हैं, don't get confuse with those statements. Okay, तो correct answer option number A है। ओके, चलिए नेक्स्ट में आते हैं। नेक्स्ट देख सकते हैं इंडिया में हो रही है, इवन साउथ एशिया में भी पहली कोई कंट्री साउथ एशिया, आपको लोग कहेंगे सर इंडोनेशिया में हुई थी, भाई वो साउथ ईस्ट एशिया है, ठीक है। साउथ एशिया की भी पहली कंट्री है इंडिया, या तो आप कह सकते हैं इंडिया में तो पहली सबमिट हो रही है, इवन साउथ एशिया की भी पहली कंट्री है इंडिया जहां पे सबमिट हो रही है। तो correct answer option number A है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number seventh, G twenty summit twenty twenty three को चेयर कौन कर रहा है? ठीक है, चेयरमैन कौन है एक तरीके से? इंडोनेशियन प्रेसिडेंट है, इंडियन प्राइम मिनिस्टर है, इंडोनेशियन प्राइम मिनिस्टर या इंडियन प्रेसिडेंट कौन है? अब इंडियन प्रेसिडेंट मैंने लिख दिया रामनाथ कोविंद। पहले बात इंडियन प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद है ही नहीं, है ना। कौन है इंडियन प्रेसिडेंट बताइए, उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। रिपब्लिक ऑफ भारत की प्रेसिडेंट कौन है कमेंट बॉक्स में बताइए आप मुझे, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो चेयर कर रहे हैं, याद रखिए, क्योंकि होस्टिंग नेशन इंडिया है तो प्राइम मिनिस्टर चेयर कर रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, question number eight, when did India presidency for G twenty begin for 2023 summit? कब से वो प्रेसिडेंसी इंडिया के हाथ में आ गई थी? और this is important, now this become a very tricky question, क्योंकि ऑप्शन देखिए 1 नवंबर 2022, 1 दिसंबर 2022, 1 जनवरी, 1 फेब। अब देखिए ये ऑप्शन दिए गए हैं। अब ये बड़ा ट्रिकी हो जाता है, जिसने लेक्चर्स को थोड़ा बड़े आराम से देखा होगा, मेरा प्रीवियस लेक्चर वो बता सकता है। करेक्ट आंसर क्या है? That is option number B, first दिसंबर 2022, याद रखिएगा फर्स्ट दिसंबर 2022 से लेके थर्टीएथ नवंबर 2023 तक प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, याद रखिएगा। अब इसके बाद किसके पास जाएगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, अगले क्वेश्चंस में बताऊंगा, बट यहाँ का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो जल्दबाजी में ट्रिक गलत मत लगा देना, इसलिए मैं कह रहा हूँ मेरे क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट है, अब हम अपनी प्रेसिडेंसी जो है, इंडिया को जो प्रेसिडेंसी मिली थी G20 की 2023 को, किस कंट्री ने, when was the presidency hand over ceremony, ये इंडिया को कब ये सेरेमनी के थ्रू, याद रखिएगा, हैंड ओवर किया गया था कि इंडिया अब आप प्रेसिडेंसी करने वाले हैं, तो किसके बाद? तो आपको पता होना चाहिए इससे पहले G20 की समिट कहाँ हुई थी, इससे पहले हुई थी बाली, दैट इज इंडोनेशिया में। तो याद रखिए कि जब बाली समिट हो जाती है, after the Bali summit India को प्रेसिडेंसी मिली थी। तो correct answer that is option number C, after Bali summit. Before Bali summit मत लगा देना जल्दबाजी में, करेक्ट है after Bali summit, that is Indonesia summit के बाद इंडिया को समिट, इंडिया को प्रेसिडेंसी मिल गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने ट्रांसफर की थी G20 presidency to Indian prime minister? ठीक है, आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर ट्रांसफर की जा रही है कि अब इंडिया होस्ट करेगा, तो किसने की होगी? ऑफ कोर्स बाली में समिट हुई थी, इंडोनेशिया में हुई, तो इंडोनेशिया की हेल्प किसी ने की होगी। बट देखिए ये तो हम कट कर देंगे, बट ऑप्शन में ए और बी देखिए, एक में लिखा है इंडोनेशियन प्रेसिडेंट ने की थी, एक में लिखा है इंडोनेशियन प्राइम मिनिस्टर ने की थी। अब किसने की थी? ये है इंडोनेशियन प्रेसिडेंट का नाम है यानी कि जोको विडोडो, ठीक है, इन्होंने की थी। तो correct answer option number A है, उनकी इमेज भी आप यहां पर देख सकते हैं। ठीक है, तो correct answer option number A है, इन्होंने हमें प्रेसिडेंसी दी थी। ओके, अब अब हम भी ट्रांसफर करेंगे नेक्स्ट कंट्री को, किसको करेंगे वो भी मैं बताऊंगा आपको। चलिए अगला, What is one of the main agenda items of G20 New Delhi Summit related to international organization? किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी ये G20 summit और कुछ नया भी होना था क्योंकि एक एजेंडा था और ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं और सबको पता होगा एक अब G20 में एक नया ग्रुप आ गया है। ठीक है, जिस तरह पहले यूरोपियन यूनियन हुआ करता था, अब एक नया ग्रुप आ गया है जिसका नाम है अफ्रीकन यूनियन, याद रखिएगा। तो अब अफ्रीकन यूनियन को इंक्लूड कर लिया गया है G20 में। This is one of the historical event जहां पर ये इवेंट हुआ। पूछा जाएगा आपसे अफ्रीकन यूनियन किस G20 summit में ऐड हुआ था, याद रखिएगा New Delhi declaration, this is very important. Okay, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, African Union is now the part of official part of G20। Okay, so this is interesting. तो correct answer option number B है। ओके, नेक्स्ट आते हैं, which two leader decided to skip G20 summit? किन दो लीडर्स ने डिसाइड किया कि हम G20 summit नहीं जाएंगे इंडिया में? दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग, बड़े फेमस पर्सनालिटी हैं जिनका नाम इमेज यहाँ पर दिख रही हो, आई होप आप लोगों ने गेस भी कर लिया होगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, पुतिन और जी जिनपिंग जो है, याद रखिएगा दोनों ने, चाइना के जी जिनपिंग और रशिया के पुतिन दोनों ने आने से मना कर दिया, मतलब वो आए नहीं किसी भी कारणवश। तो correct answer option number D. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कि रशिया को फिर किसने रिप्रेजेंट किया G20 summit में? तो रशिया को रिप्रेजेंट अगर पुतिन नहीं कर रहे तो कौन, किसने रिप्रेजेंट किया है? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, पुतिन ने तो नहीं किया है। जो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर हैं, याद देखिए करेक्ट आंसर है सेर्गी लावरोव जो है, याद देखिए उन्होंने रिप्रेजेंट किया है रशिया को। ओके, तो correct answer option number B है। ऐसे ही अब मैं पूछूंगा चाइना को अगर जी जिनपिंग ने रिप्रेजेंट नहीं किया है तो who represented China at the summit, China को किसने रिप्रेजेंट किया? तो ऑप्शंस आपके सामने देख रहे हैं, सारे नाम कंफ्यूजिंग है। जी जिनपिंग ने तो नहीं किया है। Correct answer Li Qiang, who is the prime minister of China, याद रखिएगा प्राइम मिनिस्टर ऑफ चाइना, इन्होंने रिप्रेजेंट किया है चाइना को where, that is at G20 summit in India, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number fifteen. Question fifteen है, which national symbol is combined with the earth, earth के साथ कंबाइंड किया गया है इन इंडिया G20 emblem, जो इंडिया का एम्बलम है, जो इंडिया का जी ट्वेंटी का लोगो, जी ट्वेंटी का लोगो है, उसके साथ कंबाइन किया गया है अर्थ को। किसके साथ कंबाइन किया गया है? टाइगर के साथ, पीकॉक के साथ, लोटस के साथ या एलिफेंट के साथ? तो G20 का अगर आपने लोगो देखा होगा तो अर्थ को किसके साथ कंबाइन किया गया? यस, लोटस के साथ। ये seven petals which show the seven continent and seven notes of the music, क्या देखिए मैंने बताया लास्ट लेक्चर में। तो करेक्ट आंसर लोटस के साथ। ओके, अब इसको कुछ लोग पॉलिटिक्स मत सोच लेंगे कि बीजेपी का सिंबल है, ये सब मत सोचना। करेक्ट आंसर है option number C, that is lotus. Okay, next question आता है question number sixteen, G twenty summit is painted in the following colours of Indian national flag. तो कौन से कलर्स में G20 का जो लोगो है वो पेंटेड है? सैफरॉन, व्हाइट एंड ग्रीन। अब आप सोचेंगे सर बिल्कुल यही तो हमारा कलर है नेशनल फ्लैग का। गलत, जल्दबाजी में ए मत लगा देना, ए नहीं आंसर, ब्लू भी यूज किया गया है। तो correct answer saffron, white, blue and green. जल्दबाजी का नतीजा, नतीजा गलत हो सकता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। G20 का लोगो भी याद रखना है आपको, ब्लू भी यूज किया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। What is the significance of 28 tall foot Nataraja statue? आप देखेंगे भारत मंडपम बाहर ही एक 28 फुट, याद रखिएगा, नटराजा की स्टेच्यू लगाई गई है, ये जो न्यू दिल्ली में सबमिट हो रही है। इसका पूछा गया सिग्निफिकेंस क्या है, व्हाट इज द सिग्निफिकेंस? पहला लिखा है विष्णु कॉस्मिक पावर रिप्रेजेंट कर रहा है, चोला डायनेस्टी का रूल सिंबलाइज कर रहा है, इंडिया में कि चोला डायनेस्टीज थी, है ना। It captures Lord Shiva cosmic power of creation and destruction. Yes, the correct answer option number C, क्योंकि लॉर्ड शिवा का कॉस्मिक पावर ऑफ क्रिएशन और डिस्ट्रक्शन जो है वो शो करता है नटराजा। आई होप आपने नटराजा के बारे में पढ़ा होगा, इसके बारे में अभी और डिस्कस करूंगा और एमसीक्यू डिस्कस करता हूं इसके बारे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ancient dynasty, which ancient dynasty is known for its execute bronze sculptures के लिए फेमस है, including Nataraja statue. Nataraja statue के लिए भी फेमस है और इवन ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स के लिए भी फेमस है। कौन सी ऐसी डायनेस्टी थी? मौर्यन, गुप्ता, चोला, मुगल, ये ऑप्शंस हैं। मुगल तो हो नहीं सकती, गुप्ता भी नहीं है। Correct answer Chola dynasty which is famous for its bronze sculpture, और नटराजा भी चोला डायनेस्टी के टाइम पर ही फ्लरिश हुआ है, याद रखिए। तो करेक्ट आंसर है चोला डायनेस्टी। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, what is the ancient metal casting technique used to create Nataraja statue. ये नटराजा जो स्टेच्यू है, क्योंकि यूज हो गया अब G20 में, अब क्वेश्चन फ्रेम होंगे इस पे। ये जो नटराजा का स्टेच्यू है, okay, ancient metal casting technique में कौन सी टेक्निक यूज की जाती थी इसको बनाने में चोला डायनेस्टी के टाइम पे? ऑप्शन है three D printing, stone carving, wood carving, क्या यूज करते थे? Correct answer lost wax casting. I hope आपने पढ़ा होगा, ये मैंने आर्ट एंड कल्चर में पढ़ाया हुआ है। लॉस्ट वैक्स कास्टिंग क्या होता है, इसी को यूज किया जाता था उस टाइम पे स्टेच्यूज में नटराजा के ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स को बनाने में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, what does the Nataraja statue represent? वो क्या रिप्रेजेंट करता है aside from Lord Shiva cosmic power? Lord Shiva के कॉस्मिक पावर को छोड़ के वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। याद रखिए नटराजा स्टेच्यू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है जो हमने G20 में लगाया हुआ है। ऑप्शन है मॉडर्न आर्ट शो कर रहा है, पॉलिटिकल स्टेटमेंट शो कर रहा है, चोला डायनेस्टी डिक्लाइन कर रही है शो कर रहा है, या the indicate craftsmanship of the Chola era. Yes, ये इंडिकेट करता है किस तरह की क्राफ्टमैनशिप थी चोला के एरा में। तो correct answer that is option number D correct answer है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, 30 क्वेश्चन है, पूरे देख लेना यार, एग्जाम क्वालिफाई करना है तो। What is the height of Nataraja statue? जो G20 summit भारत मंडपम में जो हाइट लगाई गई है, ठीक है, नटराजा, वो कितनी हाइट है, ठीक है। ऑप्शंस दिए गए हैं, इसका करेक्ट आंसर है 28 फीट। और 28 फीट में भी मैं आपको बता दूं 22 फीट का जो नटराजा है, ज़्यादा height of statue 22 feet है, और आप देखिए 6 फीट हाइट जो है उसका पेडिस्टल बनाया गया है, तो टोटल जो है वो 28 फीट हाइट, याद रखिए नटराजा की इमेज G20 के भारत मंडपम पे लगाई गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the unique distinction of 28 feet Nataraja statue? ये क्या यूनिक क्या बना दिया इन्होंने G20 के बाहर, आप देख रहे हैं बड़ा फेमस है ये नटराजा का स्टेच्यू। एग्जाम में भी क्वेश्चन मेरा मानना है बहुत ज़्यादा आने के चांसेस हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं, मैं आपको बता दूं ये वर्ल्ड का टॉलेस्ट नटराजा का स्टेच्यू है, वर्ल्ड का टॉलेस्ट नटराजा स्टेच्यू जो है वो लगाया गया Bharat Mandapam, that is at Pragati Maidan, New Delhi में G20 summit के वेन्यू में। तो correct answer that is option number C. Okay, बहुत कम लोग को पता होगा, ये मैं बता रहा हूँ, सबसे वर्ल्ड का टॉलेस्ट स्टेच्यू है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, इन विच इंडियन स्टेट, अब देखिए मैं आपको बता रहा हूँ स्वामी मलाई लोकेटेड, ठीक है, स्वामी मलाई बहुत फेमस प्लेस है जो कि फेमस है अपने किसके, ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स के लिए, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट टाउन है, छोटा सा टाउन है जो कि ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स के लिए फेमस है। और इनका नाम मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि यहीं से लोग आए थे और इन्होंने ही वो नटराजा जो बनाया है G20 के बाहर उन्होंने बनाया है। तो स्वामी मलाई से आए थे, कहाँ है ये स्वामी मलाई, जिसको नहीं पता, ये है एट तमिलनाडु, याद रखिए C is the correct answer. जिस तरह मैंने आपको बताया कि स्वामी मलाई, याद रखिएगा, यहीं से स्किल्ड आर्टिशियन आए थे और उन्होंने आकर, याद रखिएगा, इस इसको डेवलप किया है। किसको? दैट इज जो नटराजा बनाई गई है उसको बनाया है। तो स्वामी मलाई आपसे पूछ सकते हैं ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स के लिए, याद रखिएगा they is known for bronze sculptures. Okay, तो ये भी याद रखिएगा स्वामी मलाई कहाँ पर है, that is at Tamil Nadu. Okay, next, कितने मेटल्स का यूज किया गया है नटराजा के स्टेच्यू बनाने में, कितने मेटल्स का? कहेंगे ना बड़े ट्रिकी क्वेश्चन लेके आए हो कि नहीं, मेटल्स पता ही नहीं है। 4 6 8 10 कितने मेटल्स? 8 मेटल्स का यूज किया गया है, जो कहते हैं अष्ट धातु, याद रखिएगा अष्ट धातु, धातु मतलब 8 मेटल्स का यूज किया गया है। 87% copper, 10% zinc, 3% lead, tin, silver, gold and mercury with iron. याद रखिएगा इतने 8 मेटल्स जो हैं वो यूज किए गए हैं इस ब्रॉन्ज स्कल्पचर को बनाने में, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट है which country nineteenth G20 summit जो है, जो 2024 में होने वाली है इंडिया के बाद, जिसको हम प्रेसिडेंसी हैंडओवर करने वाले हैं, तो कहाँ होने वाली है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। क्या वो साउथ अफ्रीका में होने वाली है, कि वो ब्राजील में होने वाली है? करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है, ब्राजील रियो दी जेनेरियो। याद रखिएगा बी जो है वो करेक्ट आंसर है, यहां पर अगली समिट होगी, ओके जी ट्वेंटी की। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है साउथ अफ्रीका में भी जी ट्वेंटी की समिट होने वाली है, साउथ अफ्रीका में किस ईयर में होगी? देखिए क्वेश्चन चेंज हो गया, अब 2024 में तो हो नहीं सकती क्योंकि यहां पर तो ब्राजील में हो रही है। ऑप्शन 25, 26, 27 करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 2025 में साउथ अफ्रीका में होगी, याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, क्वेश्चन है कि twenty first G twenty summit, twenty first मतलब एटीन्थ इंडिया में हुई है, नाइनटीन्थ ट्वेंटी ट्वेंटी वन मतलब 3 साल बाद, मतलब 2026 की समिट कहाँ होने वाली है जी ट्वेंटी की? ऑप्शन है इंडिया में तो नहीं होगी, ब्राजील में भी नहीं होगी, साउथ अफ्रीका में भी नहीं होगी। करेक्ट आंसर यूएसए, याद रखिएगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में होगी, तो correct answer that is option number C. Okay, next question में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जी ट्वेंटी जो है ये स्टैब्लिश कब हुआ था, ये ग्रुप बना कब था, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, इसका करेक्ट आंसर आपको मार्क करना, आई होप सबको पता होगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है, दैट इज 1999 में, याद रखिए G twenty was establish, this is also very important. Okay, next है फर्स्ट समिट जी ट्वेंटी की कहाँ हुई, और ठीक है, और किस ईयर में हुई, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट समिट जी ट्वेंटी की यूएसए में हुई। ओके, और याद रखिएगा यूएसए में हुई थी 2008 में, that is at Washington, Washington DC में 2008 में याद रखिए पहली समिट हुई थी जी ट्वेंटी की। और लास्ट क्वेश्चन मैंने बताया ना, यहाँ तक आ गए ना तो आपने सब टाइप के क्वेश्चन देख लिए हैं, है ना। और याद रखिए न्यू दिल्ली में हुई है तो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन भी साइन हुआ है, तो वो भी आपको याद रखना है। पूछ सकते हैं न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन किस समिट से रिलेटेड है, तो जी ट्वेंटी से रिलेटेड है। Okay, last question, official language of G twenty summit, official language क्या है? इंग्लिश है, बिल्कुल है, फ्रेंच है, बिल्कुल है, स्पेनिश है, बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में D, all of the above is the correct answer. ठीक है, तो याद रखिए तीनों जो है वो G20 summit की ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी। ओके, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन दे रहा हूं मैं, इंडिया का G20 के शेरपा कौन थे? ओके, या मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कौन थे इंडिया G20 2023 के शेरपा कौन थे, या मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, देखते हैं किस किस को करेक्ट आंसर बनता है। तो ये 30 MCQ क्वेश्चन अगर आपने कर लिए और मेरा G20 summit का प्रीवियस लेक्चर भी आपने देख लिया तो एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आ रहे हैं, सारे क्वेश्चन यहीं से आएंगे। वो लेक्चर भी देख लेना, वहां पर भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए गए हैं और क्वेश्चन इन्हीं में से आएंगे। ओके, यहाँ पर हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है। आई होप आपने लेक्चर यहाँ तक देखा होगा, यहाँ तक देखा होगा। अगर आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो ये हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे भी है। If you want to donate, अगर आपको हेल्प हुई लेक्चर से, कुछ चैनल की डोनेशन के लिए आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जो कि एक वॉलेंटरली डोनेशन है। ठीक है, हम बहुत जल्दी अपना एनजीओ ओपन करने वाले हैं, जहां पर हम, याद रखिएगा, आपकी डोनेशंस का इस्तेमाल करके गरीबों की जो हम हेल्प कर सकते हैं वो करेंगे। तो बहुत जल्दी हमारा एनजीओ का डिक्लेरेशन होने वाला है, वो भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करने वाला हूँ। तो if you want to donate आप कर सकते हो, नहीं भी करोगे वीडियो को लाइक कर दो, that is also good thing. Okay, video को लाइक शेयर भी आप कर सकते हो। नेक्स्ट मैं बात करूंगा मेरे एप्लीकेशन देवाशीष क्लासेस की। अगर आप मेरे अभी रिसेंटली मेरे नए नोट्स रिलीज हो गए हैं, याद रखिएगा उन नोट्स को अगर आपको ऑर्डर करना है, हर सब्जेक्ट के नोट्स रिलीज हो गए, टोटल 14 बुकलेट से मैं जल्दी जल्दी दिखा देता हूँ। इवन साइंस के लिए केमिस्ट्री मिल जाएगी आपको, एनवायरनमेंट की बुकलेट मिल जाएगी, और सारे हैंड रिटन है। ठीक है, देन आपको फिजिकल इंडियन ज्योग्राफी मिल जाएगी। ओके, नेक्स्ट मैं आपको बता देता हूँ, दैट इज हमारी जो बुकलेट्स अवेलेबल हैं। ठीक है, नेक्स्ट आप देख सकते हो यहाँ पर दैट इज इंडियन ज्योग्राफी है, नेक्स्ट बायोलॉजी की बुकलेट है, और सारे हैंड रिटन नोट्स हैं। याद रखिएगा एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो आपको पढ़ना होता है वो सारी चीज़ें इन बुकलेट्स में मेंशन है। अब आप सोचोगे सर इसका सैंपल मिलेगा, बिल्कुल आप मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं आपको इन सबका सैंपल भी दिखाऊंगा। ठीक, Current Affairs की Updated बुकलेट मिल रही है, आर्ट एंड कल्चर, इसके बाद कुछ नहीं पढ़ना, टाइम कम बचा है, याद रखिएगा एग्जाम्स के लिए। उड़ीसा में एग्जाम्स है अभी रिसेंटली, एमपी के नोटिफिकेशन आ गए हैं, तो इसलिए आप जल्दी से नोट्स को ऑर्डर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए स्टैटिक जीके है, स्टैटिक जीके भी बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। इकोनॉमिक्स है, टोटल 14 बुकलेट्स अब मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, याद रखिएगा इनको आप ऑर्डर कर सकते हैं तुरंत। ठीक है, नेक्स्ट मॉडर्न हिस्ट्री है। ओके, नेक्स्ट देख सकते हैं पॉलिटी, पॉलिटी की बड़ी अच्छी बुकलेट है, मिडाइवल हिस्ट्री है। ओके, नेक्स्ट आप देखिए कंप्यूटर की भी बुकलेट हम प्रोवाइड कर रहे हैं, इफ यू वांट तो कंप्यूटर की बुकलेट आपको मिल जाएगी। और लास्ट बुकलेट जो है दैट इज एंशिएंट हिस्ट्री। ये सारी बुकलेट्स डिटेल्स मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं आपको सारी सैंपल दिखा दूंगा। एप्लीकेशन से बाय कर लोगे तो आपको वहां से आपको क्लासेस भी मिल जाएंगी। तो एक बार ऐप को जरूर विजिट करो, वहां पर आपको क्लासेस मिलेंगी, यूपीएससी, जनरल स्टडीज, टेस्ट सीरीज, सब की चीज़ें अवेलेबल हैं। एक बार एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहां पर आपको मैं यूपीएससी पे किस तरह प्री, मेंस, आंसर राइटिंग, इन सब पे हेल्प करूंगा। जिस तरह मेरे लेक्चर्स यहाँ पर रहते हैं, आप यहाँ पर देखते हो किस तरह हम टॉपिक टू टॉपिक डिस्कस करते हैं, इसी तरह आपको पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स सारी चीज़ें मेरे एप्लीकेशन में मिलेंगी, मेंस की, प्री की सारी क्लासेस। तो वहाँ पर ही मैं टू द पॉइंट डिस्कस करूंगा और टाइम वेस्ट आपका नहीं होगा। ओके, अगर आप चाहते हैं लेक्चर्स के साथ जुड़ना तो प्लीज़ देवाशीष क्लासेस का एप्लीकेशन डाउनलोड करें।
यहाँ तक वीडियो देख लिया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। 30 अमेजिंग क्वेश्चंस कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और कोई डाउट क्वेरी है वो भी बताइए। आई होप ये G20 summit एक बहुत ही अच्छा इवेंट रहा और उसके मैंने दो लेक्चर्स बना के आपको पूरी G20 summit का भी सारी चीज़ें समझा दी। ओके, आई होप वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और ऐसे 30 क्वेश्चंस आई थिंक आपने यूट्यूब पे भी देखे होंगे तो बहुत बेसिक से क्वेश्चंस करा रहे हैं, बट मैंने यहाँ पर बड़े इंटरेस्टिंग नटराजा पे क्वेश्चंस उठाए जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ओके, सो यहाँ पर हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है। Please do share our video to others, सबके साथ शेयर करिए, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आ सके। Okay, so thank you everyone, have a nice day. जय हिंद, जय भारत।